स्वागत है हकीम साहब।
बहुत धन्यवाद आपका।
हकीम साहब, आज मैं बात करूंगी आपसे थायराइड को लेके। एक थायराइड होता है जिसमें व्यक्ति बहुत ज़्यादा मोटा हो जाता है, एक थायराइड होता है जिसमें व्यक्ति बहुत ज़्यादा सूख जाता है, पतला हो जाता है। लेकिन इस थायराइड की वजह से हमें और कौन-कौन सी बीमारियां हो सकती हैं और इस तरीके का थायराइड होने के कारण क्या है और इसकी पहचान हम कैसे कर सकते हैं?
देखिए, आदमी का जो जीवन है वो हमारे अंदर जो चीज़ें हैं, अज्जा हैं, उनका ज़रूरत के मुताबिक होना हमारा सेहत की निशानी है।
हम्म। जी। हम्म।
और हमारे जिस्म में जब जो चीज़ें हैं, तांबा, पीतल और सोना, चांदी, चूना और आयरन यानी लोहा, ये सब चीज़ें हैं हमारे बॉडी में। ग्लूकोज, जब ये कम या ज़्यादा होता है तो हम अस्वस्थ हो जाते हैं। खून की कमी हो जाए तो कमज़ोरी आ जाती है, और ग्लूकोज की कमी हो जाए तो डायबिटीज़ कम हो जाती है, ग्लूकोज बढ़ जाए तो डायबिटीज़ कहलाती है। हमारे जिस्म में एक सिस्टम है जो इसको कमांड करता है और उस सिस्टम के जगह-जगह पर ग्लैंड्स हैं। ग्लैंड्स, इसके ग्लैंड्स हमारे गले में यहाँ पर होते हैं जो थायराइड को कंट्रोल करते हैं और ज़रूरत के मुताबिक उन चीज़ों को रिलीज़ करते हैं जिसके आदमी को ज़रूरत है। जिसके ग्लैंड्स गलती करने लगते हैं उसका वो मादा या तो कम होने लगता है या बढ़ने लगता है। तो हमें थायराइड ग्लैंड्स का इलाज करना चाहिए। थायराइड, थायराइड ग्लैंड्स का बहुत अच्छा इलाज है यूनानी में, सात आठ महीने भी लग सकते हैं, आदमी का ठीक होना मुमकिन है।
जी, चलिए अब इसी के साथ कुछ कॉलर जुड़ गए हैं, बात कर लेते हैं। पहले कॉलर हैं जम्मू से रमेश जी, स्वागत है आपका।
नमस्कार जी।
नमस्कार, बताइए।
बराबर हकीम साहब।
आदावर साहब, रमेश साहब, फरमाइए क्या सवाल है?
मैंने कोई मेरा पेट बड़ी देर से खराब है, रोज कोई हजम नहीं होती है, भूख नहीं लगती है और मैंने पी केयर खाई आपके कोई बाईस दिन तीस दिन, तो मुझे उसका कोई फर्क नहीं पड़ा।
ठीक
इसका टी केयर भी मैं खाता हूँ दर्द के लिए, तो उसके दो पैकेट खा लिए हैं, तो अब ठीक है, जो पेट में बिल्कुल मुझे दूसरी भी खाई मैंने, एलोपैथिक दवाई भी खाई है, लेकिन कोई फर्क ये टी केयर मैंने महीना हो गया तकरीबन आपको खाते हुए, तो अब कोई अल्टरनेट अगर करना है तो मेरी एज सेवेंटी सिक्स है।
हम्म।
सेवेंटी सिक्स एज है आपकी। ठीक है।
बात करता हूँ तो भूख लगती है, इस तरह नहीं लगती। गैस बनती है, बहुत बनती है, डिस्चार्ज भी होती है।
ठीक है ठीक है। अच्छा देखिए, एक नुस्खा बना लें आप, और अगर ये आप बना लेंगे तो अक्सर पहले ही दिन से, दूसरे दिन से ही भूख लगने लगती है। देखिए, सौंठ लें, अदरक को सूखा हुए रूप को सौंठ कहते हैं, सभी जानते हैं, आप भी जानते होंगे। सौ ग्राम सौंठ, दो सौ ग्राम, दो सौ ग्राम सौंफ और 200 ग्राम आपको लेना है मेथी दाना और 200 ग्राम धनिया और 200 ग्राम आंवला पाउडर। आंवला, आंवला मतलब सूखा हुआ पाउडर, कुछ भी नहीं लें आप, इसको रॉ मटेरियल लें और इसको पाउडर बना लें घर में, और इसमें नमक जैतून 150 ग्राम मिलाकर एक चम्मच सुबह एक चम्मच शाम खाएं, छोटा चाय का चम्मच। और ये खाने से पहले खाना बेहतर है, पानी से लें और पाँच बार गर्म पानी पिएं, तो आपको एक दो दिन में ही आपका ये सिस्टम ठीक होने लगेगा और खूब भूख लगेगी। लीवर बहुत अच्छा काम करेगा, हाजमा बहुत अच्छा होगा, एसिडिटी चली जानी चाहिए, कब्ज़ होगा तो वो टूट जाता है। यहाँ तक कि ये लीवर और किडनीज का भी को भी दुरुस्त करती है। ऐसे रोगी जो इनको ये प्रॉब्लम है, ये दवा ले सकते हैं।
जी, नेक्स्ट कॉलर है इंदरपाल जी, स्वागत है आपका।
नमस्कार मैडम।
नमस्कार, कहाँ से बात कर रहे हैं?
अब मैं तो गांव कागड़ा है जी, गांव कागड़ा जिला मुजफ्फरनगर में।
ठीक है, आपका सवाल क्या है?
मैं चार दवाई मंगाई है मतलब वहाँ से।
हाँ।
दो दवाई तो मैंने अपनी पुत्र वधू के लिए मंगाई है, जैतून वो क्या नाम उसका गोंद मोरिंगा और ये कैप्सूल है पी केयर, उसके दोनों दोनों हाथों के नाखून खराब है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो वो मैं तीन चार दिन से उसको करती उनको, तो उसको दस्त बढ़ गए। उसको मतलब पहले एक बार जाती थी, अब वो तीन चार हो जाती है चौबीस घंटे में। एक बार और कोई परेशानी नहीं, बस सिर्फ दस्त दस्त बढ़े हैं और, और कोई परेशानी नहीं।
दस्त होने लगे, दस्त,
और साहब मैं
दस्त हो रहे।
जी, एक सेक, हाँ जी, सुनिए सुनिए, आ, उनको लूज मोशन ज्यादा हो रहे हैं क्या?
है जी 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 जी
जी, हम्म,
अच्छा
जी मतलब एक पहले एक बार जाती थी, अब तीन चार मतलब हो जाती है।
ठीक है, ठीक।
अच्छा अच्छा, कोई बात नहीं, अभी शुरू की है, शुरू में ऐसा हो सकता है। जितनी दवा लेते हैं उससे आधी कर लीजिए, एक बार मतलब खाएं। जब आपका मैदा आते सब इस सहन करने लगे तो दो बार भी ले सकते हैं। एक बार लें, वो भी आधी खुराक जितनी आप लेते हैं, तो वो नॉर्मल हो जाएंगे, परेशान ना हो। और इसे खाएं लगातार। अभी दो ही दिन हुए हैं, उनको फ़ायदा होना मुमकिन है।
जी, अगले कॉलर हैं जौनपुर से साक्षी मिश्रा, स्वागत है आपका। हेलो।
हेलो।
हाँ जी।
हाँ मैम, हकीम साहब से बात हो सकती है क्या?
जी।
जी साक्षी जी, मैं हाजिर हूँ, बताइए।
हाँ सर, मेरी उम्र पचास साल के आसपास है और मुझे पाँच साल से थायराइड है और मेरा वज़न बहुत ही कम हो गया है।
हम्म।
कुछ खाते हैं तुरंत उल्टी हो जाती है, कुछ भी डाइजेस्ट नहीं होता है और कभी वेट मेरा बढ़ता ही नहीं है।
जी।
ठीक है साक्षी, आवाज़ तो आपकी बहुत बच्चों वाली है, यंग बच्चों वाली, और ये थायराइड पर ही हमने आज शुरू की थी बात, इत्तेफाक से थायराइड पेशेंट। देखिए थायराइड का सात आठ महीने लगातार इलाज करें और बहुत आसान भी है। वो दवा भी खाते रहें जो आप खाते हैं, वो भी नहीं छोड़ें, वो तो आपके डॉक्टर खुद छुड़ाएंगे। हर दो महीने में उसकी पोटेंसी कम करते जाएंगे और सात आठ महीने अगर आप लेते हैं तो रोग मुक्ति मुमकिन है। समझ लें और लिख लें, लिखेंगे तो आपका हुआ नुस्खा, नहीं तो फिर अगर आप लिखेंगे तो खुद भी फ़ायदा उठा सकते हैं, किसी दूसरे को भी दे सकते हैं। देखिए एक है धनिया जो किचन में यूज़ होता है, साबुत धनिया। धनिया 300 ग्राम लेना है, 300 ग्राम धनिया और 100 ग्राम आंवला, सूखा हुआ मिलता है आंवला, 100 ग्राम आंवला, 100 ग्राम मेथी और 100 ग्राम सफ़ेद गोंद मोरिंगा। याद रखें ये सफ़ेद वाला लेना, लाल वाला नहीं लेना, लोग लाल दे देते हैं वो नकली होता है। 100 ग्राम गोंद, सफ़ेद गोंद मोरिंगा, इन सबको पाउडर बना लें और एक चम्मच सुबह एक चम्मच शाम खाना शुरू कर दें, चाय का चम्मच, और वो भी खाएं जो दवा डॉक्टर देते हैं। और आप देखेंगे कि आप दिन ब दिन आपका रोग कम होता गया। डॉक्टर डेढ़ दो महीने में जब भी आप इसका दोबारा से चेकअप कराएंगे तो डॉक्टर भी अचरज में रहेंगे कि इतनी तेज़ी से कैसे फ़ायदा हो रहा है। आप चाहें तो डॉक्टर से शेयर कर सकते हैं ये नुस्खा, और बहुत जल्द आपका थायराइड ठीक होना मुमकिन है।
अगले कॉलर हैं देवानंद भट्ट जी, स्वागत है आपका। कहाँ से बात कर रहे हैं?
देहरादून से कर रहे हैं बात।
ठीक है, आपका सवाल क्या है?
जी।
मेरे पैर में दर्द है।
कब से दर्द है?
दर्द तो बहुत दिन से है, पर ज़्यादा दर्द है, जून जुलाई से ज़्यादा बहुत ज़्यादा हो, मैं चल नहीं सकता।
उम्र क्या है आपकी?
उम्र तो छिहत्तर साल की है, सत्तर छः छिहत्तर।
ठीक है जी।
हाँ, बता दो हकीम साहब को क्या बताएं दवाई।
जी जी, देखिए ऐसे ही रोगियों के लिए है, एक भगवान ने गोंद पैदा किया जिसको कहते हैं काला गोंद, या हम लोग गोंद सियाह कहते हैं। ये इत्तेफाक से कड़वा बहुत होता है और नकली भी मिल जाता है। असली हासिल करें और आधा ग्राम सुबह, आधा ग्राम शाम खाएं। ये पाँच सात दिन बाद फ़ायदा शुरू करेगा। आ, इतना सब्र हो और थोड़ा थोड़ा सा रोज़ फ़ायदा शुरू करता है, ये एक साथ फ़ायदा नहीं करता। और आप जैसे लोग जो चल फिर नहीं सकते उनके लिए सोना कहते हैं, बुज़ुर्गों के लिए सोना है ये। और असली लेना आपकी ज़िम्मेदारी है। अगर ये लेकर बना सकते हैं तो बना लीजिए। पाउडर करना है इसको, कड़वा बहुत होता है, नकली बहुत मिलता है, असली लें और आधा आधा ग्राम सुबह शाम खाएं, नाश्ते और खाने के बाद। पानी से, बग़ैर चर्बी के दूध से, या डायबिटीज़ नहीं है तो जूस से भी ले सकते हैं। और नकली नहीं लेना ना, असली लेना है। और अगर ये नहीं मिले असली तो मत लीजिए, फिर कैप्सूल टी केयर ले सकते हैं, capsule tiger, T for tiger. ये सुबह शाम खाने से भी आपको फ़ायदा होना मुमकिन है।
आइए बात करते हैं अगले कॉलर से। स्वागत है आपका। हेलो,
हाँ जी,
क्या नाम है, कहाँ से बात कर रहे हैं?
मैं सहारनपुर से बोल रहा हूँ, धनंजय।
जी धनंजय जी, आपका सवाल क्या है?
मेरा बच्चा है ग्यारह बरस का,
हाँ,
उसको अक्सर जुकाम हो जाता है।
जुकाम रहता है।
हाँ, जुकाम हो जाता है कभी, मतलब दो चार महीने में हो गया, फिर हो गया, फिर हो गया, ऐसे ही उसको जुकाम हो जाता है बड़ी जल्दी।
हाँ, ठीक है जी।
हाँ।
देखिए, इस बच्चे में या जिसमें भी ज़ुकाम, नज़ला, खांसी, छींके, बलगम की शिकायत है, ये वही शख्स होता है जिसमें इम्यूनिटी की कमी यानी रोग प्रतिरोधक ताकत की कमी होती है। और इस दौर में ऐसे लोग बहुत ख़तरे में हैं जिनमें रोग प्रतिरोधक क्षमता कम हो। एक gharelu nuskha बता देता हूँ, वो आप बना लें और इसको आधा आधा चम्मच रोज़ाना खिलाएं। नुस्खा कुछ इस तरह है कि सपिस्तान, उन्नाब, अलसी सौ सौ ग्राम और आपके किचन में पीपलें होती हैं वो तीस ग्राम लेकर पाउडर बनाएं और आधा आधा चम्मच सुबह शाम गर्म पानी से खाली पेट खिलाया करें। तो थोड़ा ज़्यादा वक्त खिलाना पड़ेगा, बच्चे का ठीक होना मुमकिन है।
जी, राजस्थान से नेक्स्ट कॉलर है अब्दुल रशीद, स्वागत है आपका।
हेलो।
हाँ जी,
हाँ जी, अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम सलाम।
वालेकुम सलाम।
हकीम साहब, मेरे दो सवाल हैं।
हम्म।
जी जी।
एक तो मेरे अपने लिए है कि एक तो मेरे ऊपर जिस्म में खुश्की बहुत ज्यादा रहती है और एक मेरी गैस बहुत बनती है, पेट में इतनी गैस बनती है ना मेरे को भूख लगती है, बिना भूख के खाना खाता हूँ और न ही कोई ढंग से पेट मेरा साफ होता है।
हम्म।
और दूसरी बात यह है कि मैं आपके पी केयर कैप्सूल भी खा रहा हूँ, एक डब्बा खत्म होने जा रहा है लेकिन मेरे अभी तक उससे कोई फर्क नहीं पड़ा और दूसरा डब्बा मेरे पास रखा है, मैंने दो एक साथ मंगवाए थे।
हम्म।
ठीक है।
दूसरा सवाल?
बेटे बहू के बारे में सात साल हो गई शादी हुए, लेकिन अभी तक कोई उम्मीद, उम्मीद नहीं है बच्ची की।
हाँ। एज क्या है उनकी?
उनकी एज है करीब लगभग होगी तीस बत्तीस साल की है।
ठीक है, ठीक है जी।
अच्छा देखिए, ये आपको बड़ी प्रॉब्लम है, अभी तक फ़ायदा होना चाहिए था। एक नुस्खा जो बहुत कामयाब है वो आप ख़ुद बना लें और उसे आप लिख लें ज़रूर, और बच्चे के लिए भी लिख लें। दोनों नुस्खे आप ख़ुद बनाएं और आप देखेंगे कि आपको फ़ायदा शुरू हो जाएगा। किसी किसी को टाइम लगता है। <coughs> देखिए, सौंफ, धनिया, आंवला सूखा हुआ और मेथी दो दो सौ ग्राम लें, दो दो सौ ग्राम, ठीक है। और ये 800 ग्राम हो गया। और नमक जैतून आता है एक, जैतून का नमक या रसायन जैतून भी कहते हैं इसे, ये 150 ग्राम। इन सब का पाउडर बना लें और ये 950 ग्राम नुस्खा है। ये एक चम्मच सुबह, एक चम्मच शाम, नाश्ते से आधा घंटा पहले खाया करें तो ये फ़ौरन ही काम शुरू कर देता है। हज़म का, गैस का इलाज करता है और भूख लगाता है और कब्ज़ तोड़ता है। यह आपके लिए है और आपके बच्चों के लिए दोनों को देना है। जो नुस्खा मैं बता रहा हूँ दोनों को देना और एक एक ग्राम देना। देखिए, अश्वगंधा एक जड़ी बूटी है, लंबी लंबी डंडियाँ होती हैं। अश्वगंधा 100 ग्राम, अलसी 100 ग्राम, आंवला 100 ग्राम और गोंद मोरिंगा सफ़ेद, गोंद मोरिंगा सफ़ेद 100 ग्राम, इनको पाउडर बना लें और इसका एक एक ग्राम रोज़ाना दोनों पति पत्नी को यानी मियाँ बीवी को रात के समय सोते वक्त खिला दिया करें, पानी से या दूध से, जैसे उनको आसान हो। मोटे हैं तो पानी से, पतले हैं तो दूध से। और ये नुस्खा ख़त्म नहीं हो पाता है कि हमने देखा अपने अनुभव में कि लोग साहिब उम्मीद हो जाते हैं।